रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। बेसिकली uh, हम इस क्लास में यह जानने का प्रयास कर रहे हैं कि यदि आप हिंदू हैं और फिर आप अपना रिलीजन को चेंज कर लेते हैं मुस्लिम में, और रिलीजन चेंज करने का एक कारण आपके पास ये है कि आप एक से ज़्यादा शादी करना चाहते हैं, क्योंकि आपका जो हिंदू रिलीजन है वहाँ पे मोनोगेमी प्रैक्टिस होता है, तो आप मल्टीपल शादियाँ नहीं कर सकते। लेकिन यदि इस्लाम की बात करें वहाँ पे चार शादियाँ जायज़ है, चार शादियाँ अलाउड है। तो उस सिचुएशन में बहुत सारे ऐसे हिंदू होते थे और अभी भी होते होंगे, जरूर होते होंगे, जो क्या करते थे, अपने रिलीजन को चेंज कर लेते थे। <clears throat> उन्हें LAW की जानकारी नहीं होती थी, लेकिन वो क्या करते थे कि चलो हिंदू में एक शादी कर लिया हिंदू रिलीजन के अकॉर्डिंग, और उसके बाद वो क्या करते थे कि अपने रिलीजन को चेंज कर लेते थे सिर्फ इस वजह से कि उन्हें और वाइफ्स मिल जाएंगी। और इसके बाद जो है उन्हें ये नहीं पता होता था कि उनकी क्या लायबिलिटी होगी, पहले वाले जो मैरिज है उसका आ, क्या कंडीशन होगा। इसमें बहुत सारे LAW का जो पॉइंट है उसी बात पे हम आज चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहला जो पॉइंट हमारे पास ये है कि हिंदू मैरिज एक्ट, हिंदू में जो शादियां होती है वो हिंदू मैरिज एक्ट से रेगुलेट होता है। दूसरी बात जो हमारे पास यहाँ पे LAW का है वो है कि right to religion as a fundamental right, article 25 and 26 of the constitution of India देखेंगे तो उसमें आपको मिलेगा कि राइट टू रिलीजन जो प्रोफेशन की बात करते हैं वो उनका फंडामेंटल राइट है। तो क्वेश्चन ये आता था कि यदि हम रिलीजन को चेंज भी कर लें तो आखिर क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि मेरा ये फंडामेंटल राइट है, तो ऑब्वियस सी बात है कोई कोई भी कर सकता है, कोई इशू नहीं है। तो ऐसे हमारे पास बहुत सारे केसेस आए जिसमें हिंदू ने क्या कर लिया, रिलीजन को चेंज कर लिया ताकि वो एक से ज्यादा शादी करे। तो ये जब प्रश्न कोर्ट में आया तो किस तरीके से रिएक्शन हुआ, क्या क्या लीगल डेवलपमेंट हुए, उसी के बारे में इस पार्टिकुलर क्लास में हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। पहला जो केस हमारे पास आया वो Sarla Mudgal versus Union of India 1995 का ये जो केस है सुप्रीम कोर्ट का। इससे पहले भी केसेस आए थे लेकिन ये एक तरीके का लैंडमार्क जजमेंट माना जाता है। और उसके बाद फिर से लिली थॉमस का केस आया इसके बाद, और उस पार्टिकुलर केस में इस डिसीजन को चैलेंज किया गया। तो पहले हम ये समझने का प्रयास करते हैं कि Sarla Mudgal versus Union of India का केस है क्या। बेसिकली इस केस में आ, ये बताया गया कि यदि आप हिंदू हैं और अपने रिलीजन को चेंज करके इस्लाम में कन्वर्ट होते हैं ताकि आप एक से ज्यादा वाइफ्स को सस्टेन कर सके, रख सके, उस सिचुएशन में जब तक आप पहले वाले वाइफ से डिवोर्स नहीं ले लेते तब तक आप पे बाइगेमी का चार्ज लगाया जाएगा। ऐसा माना जाएगा कि आपने जो दूसरी शादी की है in the subsistence of the first marriage, वो हिंदू मैरिज एक्ट के इन अकॉर्डेंस में नहीं है। तो क्या होगा, सबसे पहले आपको डिसॉल्व करना पड़ेगा पहला वाला शादी, और उसके बाद आप जितना शादी करना है कर लीजिए, रिलीजन चेंज करना है कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, इस केस में यह बताया गया कि यदि आप पहले से हिंदू हैं और हिंदू रिलीजन के अकॉर्डिंग आपने शादी करी है, हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग आपने शादी करी है, उस सिचुएशन में यदि आप रिलीजन को चेंज करते हैं तो सिर्फ रिलीजन चेंज करने मात्र से आपकी शादी डिसॉल्व नहीं होने वाली, आपकी शादी हमेशा के लिए कंटिन्यू रहेगी यदि जो प्रोसेस दिया गया है हिंदू मैरिज एक्ट में उसके तहत आप डिसॉल्व यदि नहीं कराते हैं तो। अब क्वेश्चन आता है कि कौन सा ऐसा प्रोसेस है, तो मैंने आपको बताया था कि हिंदू मैरिज हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग जो डिवोर्स का प्रोसेस है, सेक्शन 13 का जो प्रोसेस है, और उसके बाद और भी कुछ सेक्शन जोड़ दिए गए हैं जिसमें म्यूचुअल कंसेंट वगैरह की बात आती है। तो ये सब जो प्रोविजंस हैं इनको यूज करके यदि आप शादी को डिसॉल्व करते हैं तब तो आप अपना रिलीजन चेंज कीजिए और शादी कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यदि इसके अकॉर्डिंग आपने नहीं किया है तो इवन आप इस्लाम में कन्वर्ट करके दूसरी शादी कर भी लेते हैं, उसके बावजूद भी दूसरी शादी तो वॉइड होगी ही होगी, प्लस आप पे बायगेमी का चार्ज भी लगाया जाएगा, जो कि इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 494 और 495 के राउंड ये चीज इसमें है। ये जो पार्टिकुलर जो चीज मैं बोल रहा हूं ये Sarla Mudgal versus Union of India के केस में हुआ है। मैं ऑलरेडी ये बात मैं आपको बता चुका हूं, बस समराइज वे में मैं फिर से दोबारा रिपीट किया। तो बस दो लाइन में यदि हम अपनी बात को फिर से रखें तो सरला मुदगल वाले केस में देखिए क्या हेल्ड हुआ। The Hindu Marriage Act strictly enforces monogamy. चूंकि हिंदू मैरिज एक्ट में मोनोगेमी का ही प्रचलन है और जो बायगेमी और मल्टीपल गेमी जो होता था वो ऑलरेडी रूल्ड आउट हो चुका है। कब का रूल्ड आउट हो चुका है? तो अब जो हम प्रैक्टिस करते हैं वो मोनोगेमी ही करते हैं, और यदि बायगेमी करते हैं, दूसरी शादी कर लेते हैं, तो वो एक ऑफेंस माना जाता है, और वो ऑफेंस जो है वो इंडियन पीनल कोड में माना जाता है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। तो the Hindu Marriage Act strictly enforces monogamy. When one is already married under Hindu law, he by embracing Islam cannot solemnize a second marriage under Muslim law which permits polygamy. तो ये जो पार्टिकुलर जो चीज था वो सरला मुदगल के केस में आ गया निकल करके, और ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। आप जाकर के A I R one nine nine five S C पंद्रह सौ इकतीस यदि देखेंगे तो इसका डिटेल जजमेंट आपको मिल जाएगा। तो ये बात तो समझ में आ गया। अब क्या हुआ कि कुछ लोग इससे नाराज हो गए, कुछ हिंदू थे वो नाराज हो गए और बोले ऐसा कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि यदि हम रिलीजन को चेंज कर रहे हैं तो फिर इसमें क्या हम पिछले जो शादियां हुई उसके लायबल हम क्यों होंगे, ये तो डिसॉल्व अपने आप हो जानी चाहिए। और उसके बाद जो है, चूंकि ये फंडामेंटल राइट है मेरा राइट टू रिलीजन, और फंडामेंटल राइट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो फंडामेंटल राइट ये कह रहा है कि आपका राइट टू रिलीजन है, मतलब किसी भी रिलीजन में आप स्वेच्छा से उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आखिर ये क्यों ऐसा किया जा रहा है कि जब रिलीजन चेंज करके ये रिलीजन चेंज करके दूसरी शादी कर रहे हैं तो कोर्ट ये कह रही है कि पहले जाकर के पहली शादी का डिवोर्स लेकर के आओ, तभी आप मैं तुमको करने दूँगा। तो इसमें जो है डिफरेंस इन ओपिनियन आया। उसके बाद एक केस फ़ाइल जो किया गया वो अगले केस में मैं डील करूँगा, जिसमें यह कहा गया कि राइट टू रिलीजन जो है ये तो फंडामेंटल राइट है, और फंडामेंटल राइट है तो ये जो सरला मुदगल का केस है वो गलत है, इसको खत्म कर दिया जाए, इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया जाए। तो फाइनली कोर्ट ने किस तरीके से उसको इंटरप्रेट किया है उसके बारे में आज हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं कि आखिर लिली थॉमस वाले केस में कोर्ट ने किस तरीके से ये पूरा जो एक क्राइसिस हो गया था इसको कैसे मैनेज किया है, उसी के संदर्भ में आज हम बात करेंगे। और बेसिकली हम हर एक पैराग्राफ पैराग्राफ वाइज हम करेंगे ताकि आप आपको ये पता चले कि कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट फोर में किए गए थे, कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट जो है अगेंस्ट में किए गए थे। अभी तक बैकग्राउंड आपका बन गया है कि ये राइट टू रिलीजन और हिंदू मैरिज एक्ट का मामला है, जिसमें एक हिंदू जो है अपनी रिलीजन को चेंज करके मुस्लिम में इस्लाम में कन्वर्ट हो रहे हैं ताकि वो एक से ज्यादा शादी कर सकें। अब ये जो इससे पहले वाला केस था वो 1995 का था, और ये, ये जो अपील में आया है, ये जो उसको चैलेंज किया गया है Lily Thomas versus Union of India में, ये 2000 में किया गया है, मतलब आज से 20 साल पहले का ये केस है। तो आप में से जो लोग यहाँ पे जाना चाहते हैं, इस पूरे केस को देखना चाहते हैं, A I R two triple zero S C one six five zero, ठीक है। इस केस में क्या हुआ पहले दो लाइन में समझते हैं, उसके, उसके बाद इसमें डिटेल जो प्रोविजंस, डिटेल जो डिस्कशन किया गया उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। पहला जो है यहाँ पे कि when one is already married under Hindu law. अब यहाँ पे कह रहा है कि यदि एक व्यक्ति हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग, हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग ऑलरेडी शादी हो चुकी है उसकी, फिर कह रहा है कि he by embracing Islam can not solemnize a second marriage under Muslim law which permits polygamy. तो बेसिकली आपको लग रहा होगा कि सर आखिर आप क्या बता रहे हो, पहले वाले केस में भी यही चीज बताया गया और दूसरे वाले में भी यही चीज बताया गया, लेकिन मैंने आपको बताया हूँ कि ये जो दूसरा वाला केस था उसमें पहले वाले केस को चैलेंज करा गया था इस, आ, इस चीज को लेकर के कि ये फंडामेंटल राइट के वायलेशन में है। अब हम देखते हैं कि आखिर इसमें किस तरीके से कोर्ट ने इसको आ, मैनेज किया है ताकि हम एक एक पॉइंट को समझ सकें। अब देखिए ये कहता है कि this case deals, deals with the situation created when a non-Muslim man married according to religious rites stipulating monogamy renounces his religion, converts to Islam and solemnizes a second marriage according to Islamic rites without divorcing his first wife. यदि पहली वाइफ को डिवोर्स जो है दे करके आप करते हैं तब तो कोई पंगा ही नहीं है, कोई इशू नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम तब आता है जब पहली वाइफ को आप डिवोर्स नहीं देते हैं, उसको छोड़ देते हैं और दूसरा जो शादी आप इस्लाम में कन्वर्ट करके करते हैं। ये कहता है कि it also deals with petition seeking review of the decision of the Sarla Mudgal case. तो इस पार्टिकुलर केस में कहा गया कि जो पहले पाँच साल पहले सरला मुदगल का केस जो है इसका रिव्यू करा जाए और उसके बाद बताया जाए कि ये जो पहले वाला केस है वो गलत था और इसको राइट टू रिलीजन के तहत इसको लॉ बना दिया जाए कि चलो यदि चेंज कर लेते हैं तो कोई इशू नहीं होगा क्योंकि ये फंडामेंटल राइट है। इसी चीज के बारे में केस है। अब देखिए यहाँ पे हम फिर से बात करते हैं, कहता है the primary contention being that the decision resulted in deprivation of the fundamental right of freedom of religion. मैंने बताया था आपको कि इससे पहले वाला जो केस था वो कह रहा है कि that the decision resulted in deprivation of the fundamental right to religion. ये जो राइट टू रिलीजन का फंडामेंटल राइट आर्टिकल 25 और 26 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में है, इसमें कहा गया कंटेंशन कि ये जो पार्टिकुलर चीज है, ये जो इससे पहले वाला जो केस था सरला मुदगल का केस, उसमें ये जो राइट टू फंडामेंटल रिलीजन जो है ये डिप्राइव हुआ है, इसको वायलेट किया गया है। The Supreme Court held that the husband is guilty of the offense of bigamy under section 494 IPC. तो ये पहले वाला केस है जिसमें सरला मुदगल में कहा गया था कि यदि आप दूसरी शादी करते हैं तो वो वाइड तो होगा ही और ऊपर से आप बाइगेमी के ऑफेंस में बुक करे जाएँगे। अब इस केस में क्या हुआ इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। The apex court observed and held as follows. Direct हम डिसीजन पे आते हैं। फैक्ट्स वगैरह जो है मैं आपको ओवरऑल बता चुका हूँ कि किस तरीके से चीजें हो रही थी जब हिंदू मुस्लिम, अ, इस्लाम में चेंज होकर के शादियाँ कर रहे थे। तो इसमें जो कोर्ट का ऑब्जर्वेशन है वो लीगल पॉइंट है और इसको आर्गुमेंट करने में आपको कहीं भी आर्ग्यू करना हो, कहीं, अ, ऐसे लिखना हो, कहीं भी आंसर लिखना हो, तो ये जो आर्ग्यूमेंट है वही काम आएगा। अदरवाइज बस इतना ही लिखोगे एक पैराग्राफ में खत्म हो जाएगा कि हाँ जी ऐसा होता था। लेकिन अभी आर्ग्यूमेंट इसीलिए पूरा केस पढ़ना जरूरी होता है। तो पूरा केस तो ये नहीं है लेकिन फिर भी बहुत रेलिवेंट है। पहला पॉइंट देखिए क्या है, कुल मिलाकर के 8 पॉइंट हैं, हम इस आठों पॉइंट पे डिस्कशन करने जा रहे हैं। पहला है, it is under the Hindu Marriage Act 1955 that it has to be seen whether the husband who has married a second wife has committed the offence of bigamy और नॉट। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जब आप सेक्शन 17, आप सेक्शन 17 जो है, सेक्शन 17 में क्या है आपको याद है? बताइए क्या 17 में क्या है? हिंदू मैरिज एक्ट का 17 में क्या है, याद है? याद है या भूल गए? बताओ तो।
Punishment of bigamy.
बाइगेमी है, मतलब बाइगेमी यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि बाइगेमी जो है वो आईपीसी की बात है, वो क्रिमिनल ऑफेंस है। लेकिन ये जो हिंदू लॉ की बात कर रहे हैं ये सिविल लॉ है, ये सिविल चीज है, तो उसमें आखिर यहाँ पे कैसे आ गया? तो जो लेजिस्लेचर थे उन्हें पता था कि कितना भी कर लो जब तक इनको पनिशमेंट का डर नहीं देंगे तब तक क्या होगा, ये इस तरीके के काम करते रहेंगे। इसलिए ये जानबूझ करके लिखना पड़ा सेक्शन 17 में कि यदि आप इस तरीके से करेंगे, यदि दूसरी शादी करेंगे तो बायगेमी जो आईपीसी में डिफाइंड है उसके तहत आप बुक करे जाएँगे। ये जो इंटेंशन है लेजिस्लेचर का, क्योंकि ये जो बनाया जाता है लेजिस्लेशन, कोई भी एक्ट, इसमें इंटेंशन देखा जाता है। जब भी कोई कंफ्यूजन होगा तो इंटेंशन ऑफ द लेजिस्लेचर देखा जाएगा कि आखिर उन्होंने क्या सोच करके बनाया है। तो सोचना तो उनका ये पक्का था कि इनको पनिश करना है, क्यों, यदि ये दूसरी शादी ऐसा करते हैं तो, ताकि एक जो सोसाइटी है एक सही डायरेक्शन में जाए, ठीक है, क्योंकि ये मोनोगेमी को फॉलो करवाना चाहते थे। ये बात समझ में आ गई। अब देखिए क्या कहता है कि if a Hindu wife files a complaint before the offence under section 494 IPC, the offence of bigamy pleaded by her would have to be investigated and tried in accordance with the provisions of the Hindu Marriage Act. बिल्कुल सही है, सेक्शन 17 के अंदर ये इन्वेस्टिगेशन होगा और इस पे कार्रवाई की जाएगी। ये बात सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहा है। अब चलिए देखते हैं, कन्वर्जन और apostasy does not automatically dissolve a marriage already solemnized under the Hindu Marriage Act. देखिए यहाँ पे यही इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान से समझिएगा या स्टार मार्क कीजिए, इसको ध्यान से समझिए। क्या कर रहा है कि कन्वर्जन या अपोस्टेसी मतलब होता है कि आप रिनाउंस कर देते हैं अपने रिलीजन को, उसका ये टर्म है। कन्वर्जन और एपोस्टेसी डज नॉट ऑटोमेटिकली, ये इंपॉर्टेंट है कि ये अपने आप आपका जो डिसॉल्व नहीं हो जाता आपका पहला वाला मैरिज। कन्वर्जन और apostasy does not automatically dissolve a marriage already solemnized under the Hindu Marriage Act. They they continue to be husband and wife. अब ये कह रहा है कि देखो आप रिलीजन चेंज कर लो, उससे फर्क नहीं पड़ता। यदि आप कन्वर्जन किए हो, एपोस्टेसी किए हो, तो ऑटोमेटिकली आपका रिलीजन, आपका जो मैरिज है वो पहला मैरिज है वो डिसॉल्व नहीं होने वाला। ये क्या कहता है कि they continue to be husband and wife in the eyes of law, मतलब लॉ के नजर में आप क्या होंगे, हस्बैंड एंड वाइफ ही रहेंगे जब तक कि डिवोर्स लेकर के आप मैटर को सेटल नहीं कर देते। They continue to be husband and wife. Conversion only, अब देखो क्या लिखा रहा है कि conversion only provides a ground for divorce. आपको मैंने सेक्शन 13 पढ़ाया था, उसमें मैंने बताया था कि कन्वर्जन एक ग्राउंड जरूर है, तो ग्राउंड को एक्सरसाइज करोगे तभी तो मिलेगा डिवोर्स। ऐसा थोड़ी ना कि ग्राउंड है और अपने आप कन्वर्जन किया और मिल गया डिवोर्स, ऐसा नहीं हो सकता। आपको कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, आपको क्लेम करना पड़ेगा, आपको पिटीशन लगाना पड़ेगा किस ग्राउंड पे कि कन्वर्जन हुआ है। तो ग्राउंड तो है लेकिन अपने आप ऑटोमेटिकली तो नहीं हो रहा है यहाँ पे। तो वही चीज यहाँ पे बहुत ही टेक्निकली कोर्ट यह समझाने का प्रयास कर रहा है कि conversion only provides a ground for divorce under section 13 of Hindu Marriage Act. So long as a marriage subsist, another marriage cannot be performed, not even under any other personal law. तो इस पार्टिकुलर केस में बहुत ही कैटेगोरिकली ये सुप्रीम कोर्ट इसमें कहा है। आगे और भी आर्गुमेंट को हम पढ़ेंगे जिसमें राइट टू रिलीजन की भी बात आएगी, लेकिन इसमें कहा गया है कि so long as a marriage subsist, जब तक कि आपका पहला मैरिज सबसिस्टिंग है, चल रहा है, another marriage can not be performed, किसी भी सूरत में किसी भी कीमत पे दूसरा जो मैरिज है वो आप नहीं कर सकते, क्योंकि लेजिस्लेचर का इंटेंशन क्या था कि नहीं हम मोनोगेम ही रखेंगे, किसी भी तरीके से आप जो है दूसरी शादी नहीं कर सकते। Another marriage can not be performed Not even under any other personal law, और यहाँ तक कि, कि किसी दूसरे पर्सनल लॉ में भी आप ऐसा नहीं कर सकते। ये चीज यहाँ पे क्लियर हो गया। चलिए और बात करते हैं आगे। क्या कहता है कि if the marriage takes place in spite of the fact that the party to the marriage had a spouse living, such marriage would be void under section 11 of Hindu Marriage Act. अब ये बात तो समझ में आ गया। सेक्शन 11 यदि आप देखेंगे, सेक्शन 11 देखेंगे हिंदू मैरिज एक्ट का, उसमें वाइड मैरिज, वाइड मैरिज के बारे में वहाँ पे बताता है और वहाँ पे ये बात क्लियर हो गया कि दूसरी शादी जैसे ही करेंगे मैरिज का स्टेटस तो वाइड हो जाएगा, ये बात अलग है, लेकिन बायगेमी में भी बुक होंगे, ये भी बात सही है क्योंकि 17 के अंदर आप बायगेमी में जाएँगे, तो वो चीज यहाँ पे कहा गया है। Such marriage is also void under section 17, मैंने बताया था आपको Hindu Marriage Act under which an offence of bigamy has been created. और यहाँ जानबूझ करके चाहता यदि लेजिस्लेचर तो सेक्शन 11 से काम चल जाता, सेक्शन 11 से काम चला लेते क्योंकि सेक्शन 11 में तो वाइड हो ही जाता आपका मैरिज, लेकिन एक्स्ट्रा 17 आपने बनाया, अलग से 17 में डाला कि यदि ऐसा होगा तो हम क्या करेंगे, उन तमाम लोगों को पनिश करने वाले हैं। तो ये इंटेंशन क्लियर है लेजिस्लेचर का। अब देखिए क्या कहता है, this offence has been created by reference by providing in section 17 that provisions of section 494, 495 जिसमें बाइगेमी की बात कही जाती है would be applicable to such a marriage. The legislature has boldly lifted, देखिए क्या पे यहाँ पे क्या लिख रहा है, the legislature has boldly lifted the provisions of section 495, 494 and 495 IPC and placed them in section 17 Hindu Marriage Act. This is well known legislative device. अब ये बात क्लियर हो गया। देखिए कंफ्यूजन सिर्फ इतना होता है, यदि आप लॉ को सही तरीके से समझ पा रही हैं तो सिर्फ ये होता है कि जब ये क्रिमिनल लॉ था तो उसको सिविल लॉ में क्यों लाया, सिविल लॉ में लाने का क्या बात है। अभी जब ट्रिपल तलाक के मैटर पे बात चली थी, वहाँ पे जब इनका विरोध लोग करने लगे कि ये जो सिविल आ, केस है, सिविल चीज है, शादी और आ, तलाक की बातें सिविल आ, मानी जाती है, तो उसमें आपने पनिशमेंट का प्रावधान दे दिया। तो यहाँ पे दूसरे तरफ जो लोग थे, दूसरे आ, खेमे में जो लोग थे, जो काउंटर आर्ग्यूमेंट कर रहे थे, वो कह रहे थे कि ये कोई पहली बात तो है नहीं, मैंने हिंदू मैरिज एक्ट जब हमारा बना तब भी उसमें बाइगेमी की बात हम करते थे और आईपीसी के प्रोविजंस को यहाँ पे हम इन्वोक किए हैं। आप देखिए सामने दिख रहा है आपको कि section 17 of Hindu marriage act में क्लियरली यहाँ पे बताया गया कि यदि आप दूसरी शादी करते हैं जिसमें पहली वाइफ आपकी जिंदा है, उस सिचुएशन में आपको क्या होगा, बाइगेमी, जो कि आईपीसी में डिफाइंड है, तो ये क्रिमिनल है। तो यहाँ भी ये डिपेंड करता है लेजिस्लेचर के इंटेंशन पे कि आखिर लेजिस्लेचर क्या चाहता है। ठीक उसी प्रकार से अभी जो इसमें केस आया आपका ट्रिपल तलाक का जो केस था उसमें भी उन्होंने क्रिमिनल लॉ को इंक्लूड करा है। तो ये बात नहीं है कि पहली बार इंक्लूड किया जा रहा है, इससे पहले भी हिंदू मैरिज एक्ट में ये ऑलरेडी किया जा चुका है, आपको आपको प्रमाण आपके सामने है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि this is well known legislative device, ये बात हमें सबको पता है, ये चीज इसमें क्या आर्गुमेंट करना, जब चीज यहाँ पे लेजिस्लेचर ने कर दिया तो कर दिया, हमारा काम कोर्ट है। कोर्ट कह रहा है कि भैया कोर्ट तो लॉ नहीं बनाता, court is not a I mean law making device, ये तो नहीं है। लॉ जो है बनाने का काम किसको दिया गया? पार्लियामेंट को दिया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन ने उसको दिया है, कोर्ट को नहीं दिया है। ऑब्वियसली बात है, जब पार्लियामेंट ने बना दिया कि इसमें हम 17 में लगाएँगे बाइगेमी, तो फिर खत्म करो बात को, लगाना है लगाना है, आपको चेंज कराना है उनसे जाकर मिलो, हम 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 तो ऐसा नहीं कर सकते। तो यहाँ पे ये बात क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ पे आगे और आगे बढ़ते हैं। ये कहता है the word husband and wife, अब देखो यहाँ पे लिख रहा है कि the words husband and wife used in section 494, जिसमें बाइगेमी की बात करते हैं IPC, are important in the sense that they indicate the personal law applicable to them which would continue to be applicable to them so long as the marriage subsists and they remain husband and wife. तो वही दोबारा ये बताया कि ये दोनों तब तक हस्बैंड एंड वाइफ यहाँ पे रखे जाएँगे, तब तक हस्बैंड एंड वाइफ कहे जाएँगे जब तक कि इनका जो मैरिज है ये पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं हो जाता। तो डिसॉल्व होना जरूरी है और डिसॉल्व तभी होगा जो प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड है लॉ में उसी के अकॉर्डिंग डिसॉल्व होगा, अपने मर्जी से तो नहीं हो सकता। तो ऑब्वियसली बात है आप सेक्शन 13 में जाइए और उसके अकॉर्डिंग जो भी प्रोविजंस है उसको वहाँ पे वो बात कर लीजिए। अब जो कोर्ट यहाँ पे कह रहा है कि कोर्ट यहाँ पे अब रिलीजन के बात को कर रहा है। मैंने क्वेश्चन आपको पहले ही उठाया था इस लेक्चर के पहले में कि ये जो फंडामेंटल राइट टू रिलीजन है उसका क्या होगा, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। देखिए क्या कहता है पॉइंट सिक्स में यह है कि religion is a matter of faith. Religion क्या है? मैटर ऑफ फेथ है। वही कहा कि religion is a matter of faith stemming from the depth of the heart and mind. देखिए इतना बड़ा बड़ा भारी भरकम वर्ड यूज करता है कोर्ट कि आपको मजा आ जाएगा पढ़ने में। कहता है कि religion is a matter of faith stemming from depth of the heart and mind. Religion, faith और devotion are not easily interchangeable. कह रहा है कि religion, faith, devotion are not easily interchangeable, इसको इंटरचेंज करके यूज नहीं करते। If the person feigns to have adopted another religion just to some worldly gain or benefit, it would be religious bigotry. अब यहाँ पे देखिए कितना भारी वर्ड यूज किया है। कह रहा है कि आ, आ, ये कह रहा है कि अनदर रिलीजन, यदि आप दूसरे रिलीजन में चेंज हो जाते हैं, if the person Feigns to uh, have developed adopted another religion just for some worldly gain, some worldly gain जिसका कोई वजूद नहीं होता, वो गेन यदि आप चाह रहे हैं और बेनिफिट किसी तरीके का बेनिफिट चाह रहे हैं, तो ये इंडिकेट क्या कर रहा है? इंडिकेट ये कर रहा है कि आप जब दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी शादी करेंगे तो ये क्या होगा, एक तरीके से आप इसको बेनिफिट के तरीके से देख रहे हैं कि हम इतनी लड़कियों के साथ, इतनी औरतों के साथ, या यूँ कहें कि इतनी वाइफ के साथ हम कुछ बेनिफिट लेंगे, गेन करेंगे, वर्ल्डली गेन इस तरीके से, तभी आप चेंज कर रहे हैं, अपने रिलीजन को चेंज कर रहे हैं। तो इस गेन के लिए आप रिलीजन को यदि आप इस तरीके से देखते हैं कि रिलीजन आपके लिए इतना छोटा बात है कि सिर्फ आप कुछ पार्टिकुलर गेन के लिए, आप अलग-अलग चार महिलाओं के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के लिए यदि आप रिलीजन को चेंज कर रहे हैं, तो फिर आप रिलीजन के बारे में कुछ नहीं जानते। रिलीजन ये सारी चीजों से कहीं ऊपर है। रिलीजन का कंसेप्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है ये बहुत ही सैक्रोस्केंट है, बहुत ही सेक्रेड है। आप इसको अपने कुछ फायदे के लिए इसको इतना डिमिनिश मत कीजिए। वही बात यहाँ पे अपने तरीके से कोर्ट यहाँ पे बताया है। Looked at from the this angle, a person who mockingly, यहाँ पे देखिए क्या यूज किया कि मॉक कर रहे हो आप। Uh, looked from this angle, a person who mockingly adopts another religion where plurality of marriage is permitted so as to renounce the previous marriage and desert the wife, he cannot be permitted to take advantage of his of his exploitation as religion is not a commodity to be exploited. बोला कि रिलीजन, ये जो धर्म है, ये कोई कमोडिटी नहीं है जिसको आप एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। और आज के परिप्रेक्ष्य में यदि बात करें तो ये भी हम कह सकते हैं कि महिलाएँ जो है कोई कमोडिटी नहीं है, कोई थिंग नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है कि जब मर्जी आए तब आप बदल दिए। मजाक चल रहा है क्या? आप शादी किए हैं, वो भी हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग जब शादी करते हैं तो कहते हैं सात जन्मों का रिश्ता है जी, और आप एक ही जन्म में उसको छोड़ करके तीसरी, चौथी और पांचवी वाइफ के पास जा रहे हो, क्या हो रहा है ये? तो ये जो कहा कि ये जो आप right to religion as a fundamental right के आड़ में ये जो आप ये रिलीजियस बिगटरी कर रहे हैं, रिलीजियस फ्रॉड कर रहे हैं एक तरीके से, ये चीजें ठीक नहीं है। और इसीलिए ये जो चैलेंज किया गया कि right to religion is my fundamental right और इसके पीछे हम कुछ भी कर लें, ये कोर्ट यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया, एक्सेप्ट नहीं किया है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या कहता है कि the institution of marriage under every personal law. अब यहाँ पे कहा है कोर्ट की चाहे किसी भी धर्म का किसी भी पर्सनल लॉ में यदि हम मैरिज की बात करें, इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज की बात करें, उसका एक सेक्रेड मीनिंग है, उसका एक पवित्र रिश्ता माना जाता है, चाहे किसी भी इस्लाम में हो, हिंदू में हो, क्रिश्चियन में हो और एनी अदर रिलीजन में। ये चीज यहाँ पे लिखा गया है। कहता है the institution of marriage under every personal law is a sacred institution. Under Hindu law marriage is a sacrament, both have to be preserved. और बोला कि हिंदू मैरिज एक्ट में क्या है, ये तो और सेक्रामेंट है, ये तो जन्मों जन्मों का रिश्ता है, और इस हालत में क्या करना पड़े, पड़ेगा, इसको प्रिजर्व करना ही पड़ेगा। और प्रिजर्व करने के लिए हमें जो भी अस्त्र शस्त्र उठाने पड़ेंगे हम उठाने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको इस तरीके से रिलीजन का मजाक नहीं उड़ाने देंगे। तो यहाँ पे जो आड़ में, राइट टू रिलीजन के आड़ में ये जो कुछ करना चाह रहे थे, अलग-अलग शादियां रचाना चाह रहे थे, कोर्ट ने इनको खारिज कर दिया, एक एक पॉइंट को इन्होंने हटा दिया। दो, दो तीन पॉइंट और है, हम इसको पहले देखते हैं कि आखिर क्या है, उसके बाद हम एक समराइज वे में इसकी बात करेंगे। देखिए क्या कहता है, पॉइंट नंबर सेवन कहता है the grievance that the judgment in Sarla Mudgal Union of India versus Union of India 1995 3 SSC 635 amounts to violation of the freedom of conscience and freedom free profession practice and propagation of religion is far-fetched. Under the constitutional scheme, every person has a fundamental right not merely to entertain the religious belief of his choice, but also to exhibit his belief and ideas in a manner which does not infringe the religious right and personal freedom of other. अब यहाँ पे कहा कोर्ट ने, यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है कि ये जो आप आर्टिकल 25 और 26 की बात कर रहे हैं, जिसमें आप कहते हैं कि fundamental right of freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion की बात कर रहे हैं, ये तो ठीक है, हर किसी को मिलना चाहिए, लेकिन ये भी एब्सोल्यूट नहीं है। यदि आप इस पार्टिकुलर चीज के आड़ में किसी दूसरे के रिलीजन, रिलीजियस राइट को आप यदि इन्फ्रिंज कर रहे हैं तो ये चीज बर्दाश्त नहीं की जा सकती। वही चीज यहाँ पे बोला, यहाँ पे देखिए मैं दोबारा कर रहा हूं, यहाँ पे क्या कह रहा है कि under the constitutional scheme every person has a fundamental right not merely to entertain the religious belief of his choice but also to exhibit his beliefs and ideas in the manner which does not infringe the religious right and personal freedom of others. दूसरे के राइट को आप इस तरीके से कुचल करके आप ये क्लेम कर रहे हो कि ये मेरा फंडामेंटल राइट है, ऐसा नहीं होने देंगे। यही चीज यहाँ पे कोर्ट अपने तरीके से कैटेगोरिकली बहुत ही एक्सप्लिसिट रूप में यहाँ पे बता दिया। पांच साल बाद जो सरला मुदगल का केस था उसके पांच साल बाद भी यही चीज बहुत ही कड़े शब्दों में कोर्ट ने बताया। उसके बाद अगला पॉइंट है, देखिए क्या कहता है, the progressive outlook and wider approach of the Muslim law cannot be permitted to be excused and narrowed by unscrupulous litigants. अब ये देखिए यहाँ पे एक और प्रॉब्लम आया कि क्वेश्चन ये भी उठा कि क्या इस्लामिक लॉ में क्या इसको जायज माना जाए, क्योंकि बंदा इस्लाम में कन्वर्ट हो चुका है, तो क्या अब जो है इसका फायदा उठाया जाए। तो यहाँ पे हिंदू लॉ तो एक तरफ है ही, दूसरा इस्लाम लॉ जो है, इस्लामिक लॉ है, शरीयत लॉ है, यहाँ भी जो प्रॉब्लम है। यहाँ पे जब हम शरीयत लॉ की बात करते हैं, जब हम इस्लामिक लॉ की बात करते हैं और ये क्वेश्चन जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर एक से ज्यादा वाइफ रखने के पीछे क्या रीजन है, तो यहां निकल करके कुछ और चीजें बात सामने आती है। और इसमें कहा गया है कि जो भी वाइफ यदि चार वाइफ भी रहे तो जो को वाइफ्स होंगी, जो चारों होगी एक व्यक्ति की वाइफ, उसमें कभी भी डिस्पैरिटी ना करे, उसमें डिस्क्रिमिनेशन ना करे, उसमें ऐसा नहीं हो कि पहली वाइफ को ज्यादा तवज्जो दो, दूसरी को कम, तीसरी को ज्यादा, फिर चौथी को कम, ऐसे मत करो। इस्लाम कहता है कि चार वाइफ रखो लेकिन चारों को एक जैसा ट्रीट करो। तो कह रहा है कि इस्लामिक लॉ में भी तो ये कहा गया है कि चारों को एक जैसा ट्रीट करो, और आप इस्लाम में यदि कन्वर्ट हो रहे हो और पहली वाइफ अभी जिंदा है, उस सिचुएशन में आप उस वाइफ को क्या कर रहे हो, उसको तो आपने बिल्कुल छोड़ ही दिया है, तो एक जैसा ट्रीटमेंट वाली भी बात नहीं है। तो कहता है कि इस्लामिक लॉ का एक अलग तरीके का कंसेप्ट था, हम यदि आप ऐसा करेंगे तो पार्टिकुलरली उस इस्लामिक लॉ की मर्यादा को भी आप उल्लंघन कर देंगे, उसकी भी एक मर्यादा है, और इस तरीके से मिसयूज करने का जो हक है इस्लाम लॉ भी आपको नहीं देगा। तो यही चीज यहाँ पे कह रहा है कि the progressive outlook and the wider approach of the Muslim law can not be permitted to be excused, squeezed and narrowed by unscrupulous litigants apparently indulging in sensual lust. अब यहाँ पे कह रहा है कि सेंसुअल लस्ट है एक तरीके से, आपको चार औरत के साथ आ, सोना है, इस वजह से आप आ, इस तरीके के काम कर रहे हैं, ये सेंसुअल लस्ट है, sought to be quenched by the legal illegal means, who apparently are found to be guilty of the commission of the offense under the law to which they belonged before their alleged conversion. तो बोल रहे हैं कि इस तरीके से आप आड़ में, इस्लामिक लॉ के आड़ में नहीं छिप सकते, और इस्लामिक लॉ भी इसको आपको अलाउ नहीं करेगी, क्योंकि जो वाइडर अप्रोच है इस्लामिक लॉ का वो बहुत ही सेक्रेड है, बहुत ही पवित्र है, और उसको भी आप जाकर के क्या करेंगे, दूषित कर देंगे, तो ऐसा नहीं होने देंगे। अब देखिए क्या कर रहा है कि prosecution under 494 in respect of the second marriage under Mohammedan law can be avoided only if, अब देखिए क्या बोल रहा है, ध्यान से समझिएगा इस बात को। कहता है कि प्रोसिक्यूशन अंडर सेक्शन 494, बाइगेमी की बात कर रहा है आईपीसी की, in respect of the second marriage under Mohammedan law can be avoided. बोल रहा है कि एक तरीका है, can be avoided only if, एक ही तरीका है जब अवॉइड कर सकते हैं, can be avoided only if the first marriage was also under the Mohammedan law. बोल रहा है कि ये तभी अवॉइड हो सकता है जब पहली शादी भी आपका मोहम्मडन लॉ के अकॉर्डिंग हो, तब अवॉइड कर लीजिए, तब आपको बाइगेमी की चार्ज नहीं लगेगी। लेकिन यदि पहली शादी आपकी हिंदू लॉ में है तो दूसरा यदि आप किसी भी रिलीजन में चेंज कर लो, फर्क नहीं पड़ता, इस्लाम में कर लो, कोई और भी ऐसा रिलीजन है जो आपको polygamy अलाउ करता है तो उसमें कर लो, फर्क नहीं पड़ता, वहां भी फंस जाओगे। अब क्या कह रहा है कि section 494 forms part of a substantive law and is applicable to all unless specifically excluded. जब तक कि एक्सप्लिसिटली एक्सक्लूडेड नहीं होगा तब तक 494 जो है आईपीसी का पार्ट है, और आईपीसी मैंने आपको बताया था कि आईपीसी एक सब्सटेंटिव लॉ है, एक सेकुलर लॉ है, जो तमाम तरीके के लोगों पे irrespective of their caste, religion, creeds, whatever you you say, सारे लोगों को छोड़ करके, मतलब इन सारी चीजों को छोड़ करके सारे लोगों पे अप्लाई होता है। ऐसा तो नहीं होता कि आईपीसी का प्रोविजन सिर्फ हिंदू पे लगता है, मुस्लिम पे लगता है, या फिर पंडित पे लगता है, या फिर लोअर कास्ट के लोग पे लगता है, ऐसी बात तो नहीं है। सेकुलर लेजिस्लेशन है, सारे लोगों पे इक्वली अप्लाई होता है। वही चीज यहाँ पे बता रहा है कि जब, जब तक कि यहाँ पे जब हिंदू मैरिज के सेक्शन 17 में ये लिखा हुआ है कि अप्लाई होगा तो होगा, ये जानबूझ करके लेजिस्लेचर ने यहाँ पे किया, आप नहीं बच के जा सकते। फिर देखिए क्या कहता है, लास्ट पॉइंट हमारे पास जो है नौवां पॉइंट, वो कहता है The contention that the law declared by in Sarla Mudgal case cannot be applied to person who have solemnized marriage in violation of the mandate, uh, uh, of the mandate of the law prior to the date of judgment is not uh, acceptable. कोई भी चीज को एक्सेप्ट नहीं किया। The Supreme Court has not laid down any new law but only interpreted the existing law which was in force. अब बोल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट कोई नया लॉ नहीं बनाया, क्योंकि सेक्शन 17 में ऑलरेडी था कि बाइगेमी करो, बाइगेमी का ऑफेंस लगाओ इस पे, और इस तरीके से दूसरी शादी ये नहीं कर सकता। तो बोला कोर्ट तो लॉ नहीं बनाया, ये तो पहले ही था, बस मैंने क्या किया, इसको इंटरप्रेट करने का प्रयास किया है। चलिए लास्ट लाइन जो इसमें कहता है, last point, the interpretation of the provisions of law relates back to the date of the law itself and cannot be prospective from date of the judgment because concedingly the court does not legislate but only gives an interpretation to an existing law. The argument that the second marriage by the convert male Muslim has been made an offense only by judicial pronouncement is not correct. बहुत सारे आर्गुमेंट ये लिए कि ये जो सेकंड मैरिज जो आप कह रहे हैं कि सेकंड मैरिज जो है पनिशेबल है, ये बाय जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट है, मतलब सर, सरला मुदगल वाले केस में ये चीज लाया गया है, लेकिन कोर्ट कर रहा है ये बात गलत है, ये करेक्ट ही नहीं है। तो करेक्ट क्या है? करेक्ट तो ये है कि हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 17 में जाकर के देखिए, वहीं पे पनिशेबल बना दिया गया है, हमने तो बस उसको इंटरप्रेट करा है। वही चीज यहाँ पे दोबारा कर रहा है court, the argument that the second marriage by a convert male Muslim has been made an offence only by judicial pronouncement, मतलब with the help of cases, is not correct. क्यों नहीं करेक्ट है मैंने आपको बता दिया। तो इस छोटे से लेक्चर में हम यह समझने का प्रयास किए हैं कि हिंदू जो थे जब अपने रिलीजन को चेंज करके इस्लाम में, और क्यों किया ऐसा, क्योंकि वो मल्टीपल शादी कर सकें, ये चीज कोर्ट ने खारिज कर दी और कहा कि आपका जो फंडामेंटल राइट टू रिलीजन है इस तरीके से मोल्ड नहीं हो सकता, इस तरीके से आप उसको बेंड नहीं कर सकते ताकि आप किसी दूसरे लेजिस्लेशन का, किसी दूसरे जो इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज है उसका आप मजाक उड़ाएं। और इस तरीके से इन तमाम लोगों को जो हिंदू धर्म के माने जाते हैं और अपने धर्म को छोड़ करके दूसरे धर्म में गए सिर्फ इस कारण से कि वो एक से ज्यादा, ज्यादा शादी कर पाए, एक पार्टिकुलर फिजिकल लस्ट के लिए कि एक से ज़्यादा औरतों के साथ वो सेक्सुअल इंटरकोर्स कर पाए to be very concise and to be very frank इस चीज़ को कोर्ट ने नजरअंदाज किया, इस चीज़ को कोर्ट ने नहीं माना और कहा कि आपका fundamental right is not absolute in nature. तो इस तरीके से हम ये पूरा लेक्चर ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं। यदि आपके पास कोई क्वेश्चन है तो बताइए, कोई डाउट है?
No sir.
सारा चीज़ क्लियर हो गया?
जी।
तो जब भी आपका एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आए तो ये दोनों केस को मेंशन करना है और आपको और क्या मेंशन करना है, article 25 section 12 of the Hindu marriage act, section 17 of the Hindu marriage act और बाकी सब ये जो दोनों केस का जो रूलिंग्स है इसको मेंशन करना है। समझ में आ गया बात?
जी, हाँ जी।
चलो ठीक है।